Hello dear students, welcome to Polytechnic Pathshala. जैसा कि cuet leet के बच्चों का, जो बच्चे पहले से सेलेक्टेड है गवर्नमेंट कॉलेज से बीटेक कर रहे हैं, उनका इंटरव्यू का एक सीरीज चल रहा है। तो आज के क्रम में हमारे साथ हैं दीपक मौर्य जी। इनसे हम लोग जानेंगे कि इन्होंने किस प्रकार से तैयारी की कि ये जो है एक अच्छे कॉलेज से, गवर्नमेंट कॉलेज से जो है बीटेक करें। तो सबसे पहले दीपक जी अपने बारे में बताइए कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और आपने पॉलिटेक्निक कहाँ से किया और किस ब्रांच से आपने डिप्लोमा किया।
मैं महाराजगंज से बिलोंग करता हूँ और मैंने पॉलिटेक्निक गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बस्ती से किया, इलेक्ट्रिकल ब्रांच से किया।
गवर्नमेंट इलेक्ट्रिकल ब्रांच है आपका, और 2023 की पास आउट हैं आप?
जी। जी।
जी, 2023 के ये पास आउट हैं इलेक्ट्रिकल गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बस्ती से इन्होंने जो है इलेक्ट्रिकल ब्रांच से जो है डिप्लोमा किया है। तो अगर मैं बात करूं आपके, आप की अगर मैं बात करूं बीटेक आप जो है ट्रिपल एम से कर रहे हैं और ब्रांच आपका क्या है?
जी सर। कंप्यूटर साइंस
ब्रांच आपका कंप्यूटर साइंस है। जैसे ये भी हैं, इन्होंने भी क्या किया, अपना ब्रांच जो है इलेक्ट्रिकल से सी एस में स्विच किए हैं।
स्विच किया।
तो ब्रांच चेंज करने से कोई दिक्कत?
हाँ, मतलब शुरुआती स्टेज में तो थोड़ा दिक्कत हुआ था, फ़िलहाल तो कंफर्टेबल है।
जी जी, कंफर्टेबल है। बाकी जब पहले से आपने कोई कोर्स वगैरह किया था कंप्यूटर का या बेसिक नॉलेज कुछ था कि नहीं?
नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं।
कुछ नहीं था। जैसे इन्होंने बेसिक नॉलेज पहले से कुछ नहीं लिया था, लेकिन मेहनत की है, मतलब आपका स्कोर ही देख रहे हैं 513 मार्क आपका सेकंड रैंक था शायद ट्रिपल एम में।
जी।
इनका जो है ट्रिपल एम में सेकंड रैंक था, तो 513 नंबर लाना और सेकंड रैंक लाना बड़ी बात होती है। तो मतलब नॉलेज था पहले से, जिसको पास बेसिक नॉलेज रहेगा तो कोई भी चीज़ हो अगर मन से अगर उसको करेगा तो समझने में दिक्कत नहीं आएगी। स्टार्टिंग में कोई चीज़ नया लगता है, कोई चीज़ नए नए ब्रांच को जब अपनाते हैं ना तो हमको थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील होता है। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि हमारे ह्यूमन नेचर ही है, ह्यूमन के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है इनर्शिया की, जो हमेशा क्या करता है, परिवर्तन का विरोध करता है। तो जब भी आप कहीं से भी मतलब ब्रांच स्विच करेंगे तो एक तरीके से क्या हो रहा है, आपकी नेचर का एक तरीके से आप सी एस से, आप इलेक्ट्रिकल से सी एस में जा रहे हैं तो ब्रांच चेंज हो रहा है तो थोड़ा सा आर्ट लगेगा, कुछ दिन आर्ट लगेगा, लेकिन जैसे ही आप एक सेमेस्टर आप पढ़ेंगे, एक सेमेस्टर पढ़ने के बाद आप भूल जाएंगे कि हमने इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा किया था, फिर आप जो है मतलब उसी ब्रांच में फिर क्या हो जाएंगे, कंफर्टेबल लगने, कंफर्टेबल हो जाएंगे, क्योंकि आपको आगे फ्यूचर भी आपको सी एस में भी दिखेगा और सी एस का प्रेजेंट टाइम का जो फ्यूचर है वो सी एस का फ्यूचर जो है ब्राइट है, जॉब अपॉर्चुनिटी के मामले में या जॉब के मामले में सबसे अच्छा है। प्लेसमेंट वगैरह की अगर मैं बात करूं तो सबसे नंबर ऑफ स्टूडेंट भी ज़्यादा उसमें सेलेक्टेड होते हैं और सैलरी भी अगर मैं बात करूं तो सैलरी भी जो सी एस वालों का जो है बढ़िया मिलता है।
हाँ, वो तो है।
तो अगर मैं बात करूं कि जैसे आप ब्रांच चेंज कर रहे थे तो क्या सोच करके ब्रांच चेंज किए, मतलब होता है ना कि अपना हर एक आदमी का अपना पर्सपेक्टिव होता है, क्या सोच के आपने ब्रांच चेंज किया?
हाँ। तो वो जैसे कि इलेक्ट्रिकल में उतना इंटरेस्ट भी नहीं था।
जी।
हाँ, वो डिप्लोमा में अच्छी ब्रांच मानी जाती है तो डिप्लोमा कर लिया इलेक्ट्रिकल से।
जी जी।
और बाकी सीएस का फ्यूचर अच्छा था तो फिर सीएस में आ गए।
जी जी। तो मैक्सिमम बच्चे जो आ, मतलब बीटेक में ब्रांच चेंज करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन ये पढ़ने में अच्छे थे तो इन्होंने जो है इनको दिक्कत नहीं हुई। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे भी, जैसे आप लोग क्लास में सीएस में कितने बच्चे होंगे जो लेटरल से गए होंगे?
अच्छा लेटरल से आए हैं।
अट्ठारह लगभग। इसमें ब्रांच चेंज वाले कितने होंगे लगभग?
होंगे वही बारह।
बारह तेरह होंगे। तो बारह तेरह लगभग जो ऐसे जो अदर ब्रांच से गए हैं तो बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनको ज़्यादा दिक्कत हो रही होगी।
हाँ दिक्कत तो होती है वो तो
दिक्कत होती हुई। तो जैसे जो बच्चा कोई वीक है मतलब पहले से वीक है मतलब एंट्रेंस में जैसे एंट्रेंस में नंबर आ जाना से मतलब कोई ज़रूरी नहीं है कि जो बहुत अच्छा हो कभी कभी होता है ना कि एक महीने का कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ करके यहाँ पे नंबर गेन कर सकते हैं लेकिन आपका बेसिक्स कैसा आपका पीसीएम कैसा रहा पहले से उस पर भी डिपेंड करता है कि आपकी आगे की जर्नी कैसी होगी। तो जिनका बेसिक्स पहले से अच्छा है और मेहनती है वो क्या कर लेंगे वो जो है गेन कर जाएँगे कि जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं सीएस में एडमिशन नहीं होंगे उसमें क्या होगा? बहुत सारे बच्चे होंगे जिनका नंबर कम रहा होगा लेकिन कोई ना कोई स्पेशल कैटेगरी वाला कोटा लग जाता है। तो होता क्या है कम नंबर पे भी जो है आपको सीएस मिल गया है। तो उन बच्चों को दिक्कत का सामना करना पड़ता है ब्रांच चेंज करने के बाद की। तो इसी नाते मैं सजेस्ट करता हूँ कि जो लोग भी ब्रांच चेंज करें जब आपका सेमेस्टर एग्जाम खत्म हो जाए उसके बाद एडमिशन में दो तीन महीने का गैप मिलता है उसमें आप कोई लैंग्वेज का कोर्स कर लीजिए कंप्यूटर लैंग्वेज का कोर्स कर लीजिए कुछ कोडिंग वगैरह सीख लीजिए कि आप जब सी एस से बी टेक करने जाएँ तो आपको ऐसा ना हो कि हमारे लिए एकदम नया है। पहले से आप उसमें थोड़ा सा कंफर्टेबल रहेंगे तो आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा।
जी नहीं करना पड़ेगा।
मैं हमेशा कहता हूँ इनका बैच जब जा रहा था तभी मैं बोला था कि जो भी बच्चे ब्रांच चेंज कर रहे हैं वो कोई ना कोई कोर्स ज़रूर कर लें कहीं से भी कर लें कोई कोर्स ज़रूर कर लें कंप्यूटर का कि उनको दिक्कत का सामना करना न पड़े।
जी आप बोले ना पड़े।
नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। क्योंकि स्टार्टिंग में अब तो प्रेजेंट टाइम में सीएस का दौर चल रहा है। हम लोग जब डिप्लोमा किए हुए थे आ, मैं जो है 2013 का डिप्लोमा हूँ और मेरे साथ के कुछ मेरे दोस्त थे जो ब्रांच चेंज करके उस टाइम पे सीएस का क्रेज नहीं था। जो मैकेनिकल वाला बच्चा मैकेनिकल से बीटेक करना चाह रहा था सीएस से नहीं करना चाह रहा था तो सीएस आईटी का कटा बहुत लो जाता था।
हम्म,
तो एक मेरा दोस्त था जिसने जो है आईटी से बीटेक किया एचबीटीयू से। उस समय ट्वेंटी नाइन बच्चे थे या ट्वेंटी सेवन बच्चे रहे होंगे एच बी टी यू में, जिसमें से दो बच्चे लेटर वाले थे जो ब्रांच चेंज करके गए थे। उसमें पच्चीस का प्लेसमेंट हो गया था, दो का नहीं हुआ था। क्यों नहीं हुआ था? क्योंकि ब्रांच चेंज करके गए थे। और तो ब्रांच चेंज करके जाने वाली संख्या कम रहती थी तो इस नाते उतनी यूनिटी भी नहीं बन पाती थी, एक दूसरे का हेल्प भी नहीं हो पाता था। अब चूंकि जो बच्चे ब्रांच चेंज करके जा रहे हैं ना, उनकी संख्या ज़्यादा है तो मेजॉरिटी में एक तरीके से हैं, तो ज़्यादा बच्चे हैं तो आपस में एक दूसरे की हेल्प करके, जिसको किसी को कुछ नहीं आता, किसी को कुछ नहीं आता है, तो एक दूसरे से, जैसे डिप्लोमा में होता क्या ना, एक दूसरे से उतना आ, मतलब बॉन्डिंग उतना नहीं रहता है।
हो जाता है।
मतलब आजकल देख रहे हैं बच्चे आइसोलेट रह रहे हैं कि अपने क्लास के बच्चों का नाम तक नहीं जान रहे, लेकिन बीटेक में ऐसा नहीं होता है। बीटेक में मैक्सिमम मुझे लगता है कि अपने क्लास वाले लेटर वालों को तो लेटर वाले पहचानते ही होंगे, तो पहचानते हैं तो कोई भी हेल्प रहेगा तो एक दूसरे से हेल्प लेकर के जो है मतलब अपना काम निकाल लेते हैं।
जानते हैं मतलब हाँ।
तो बाकी अगर मैं बात करूं जो बच्चे प्रिपरेशन अभी करना चाहते हैं उनको क्या सजेशन देना चाहेंगे?
मतलब कि ज़्यादा ध्यान फ़िलहाल तो जनरल टेस्ट पे दें और जी जी के जी एस पोर्शन छोड़ दें मतलब।
जी। जी जी।
करंट अफेयर लास्ट टाइम पढ़ लेंगे वो आता है वन नाइट वाला।
जी जी।
और फिर मैथ में ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्या कि मैथ कुछ बच्चे टेंथ पढ़ के जाते हैं डिप्लोमा करने, तो उन सबका मैथ वीक होता है, तो मैथ पे ज़्यादा ज़्यादा ध्यान दें।
जी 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 जी।
और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स लास्ट टाइम अगर पढ़ लेंगे तो हो जाएगा।
हाँ, इंजीनियरिंग ग्राफिक्स लास्ट टाइम अगर तीस पैंतीस घंटा देते तो बड़े आराम से हो जाएगा।
हाँ, दिक्कत नहीं होगा।
तो तो उसको लास्ट में पढ़े तो ज़्यादा बेहतर है। आप पहले दूसरे सब्जेक्ट पर फोकस कर लीजिए, लास्ट में एक महीना जो है जब बचेगा तो आप इंजीनियरिंग ग्राफिक्स पे फोकस कर सकते हो, ज़्यादा बेटर रहेगा जो अभी से स्टार्ट कर, कर रहे हैं।
हम्म।
और अगर मैं बात करूं जैसे जनरल टेस्ट की हो गया, या तो आपने कोई टेस्ट वगैरह भी दिया था कि आपने केवल तैयारी किए थे?
नहीं, टेस्ट तो नहीं दिया था, यूट्यूब से दी- तैयारी किया था।
टेस्ट नहीं दिए, यूट्यूब से यूट्यूब से तैयारी किए थे जनरल टेस्ट की, बाकी कोई बुक वगैरह आपने नहीं लिया था?
नहीं, जनरल टेस्ट के लिए नहीं लिया था।
जी। तो देखिए मतलब बुक से भी पढ़ सकते हैं, बाकी यूट्यूब से वीडियो देखने में होता है ना कि टाइम ज़्यादा, जनरल टेस्ट वाला मैक्सिमम जो कंटेंट है एप्टीट्यूड वाला वो आपको पहले से ही पता है, बस आपकी एप्टीट्यूड के नाम से डर रहे हैं, लेकिन पहले से आप छः सात आठ नौ दस में जो पढ़ के आए हुए हैं मैथ, वही आपका मैथ है।
हम्म।
तो अगर आप बुक लेकर के पढ़ेंगे थोड़ा सा टाइम कम लगेगा, टाइम कम लगेगा, हो जाएगा।
हाँ, टाइम कम लगेगा, हो जाएगा अच्छे से।
तो जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं वो वीडियो से कर सकते हैं, लेकिन अभी जो स्टार्ट कर रहे हैं तैयारी वो जनरल टेस्ट की कोई बुक ले लीजिए, मार्केट में बहुत सारी बुक अवेलेबल है, कोई भी बुक ले लेंगे, सब में क्वेश्चन दिया रहेगा, किसी से प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि वहाँ थियरी तो है नहीं कि कि आपका नेपाल का राजधानी क्या याद करना है, बस आपको कॉन्सेप्ट जरूरी है।
नहीं नहीं, ऐसा
क्वेश्चन किसी भी बुक का क्वेश्चन लगाएंगे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, तो किसी भी बुक से तैयारी करेंगे एप्टीट्यूड का तो आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो बाकी अगर मैं बात करूं सी एस से आप बीटेक कर रहे हैं तो अगर मैं बात करूं डिप्लोमा और बीटेक में माहौल में कितना अंतर है?
माहौल में तो अंतर है, ज़्यादा ही अंतर है काफ़ी।
जी जी
डिप्लोमा में एक तो बच्चे उतना पढ़ते भी नहीं है, सीरियस होकर पढ़ाई वढ़ाई नहीं करते हैं, यहाँ तो पढ़ना पड़ता है पूरा।
जी जी जी। जैसे डिप्लोमा में क्या होता है, आपका सेमेस्टर एग्जाम होता है।
हाँ, तो लास्ट नाइट पे।
आजकल के तो बच्चे आजकल के तो बच्चे हैं कि पूरा कुछ दिन नहीं पढ़ेंगे। अब तो जैसे ऑनलाइन सिस्टम आया है, मैक्सिमम चैनल वाले मैराथन चलाते हैं एग्जाम टाइम में, एक रात बच्चा पढ़ करके पास हो जा रहा है।
हाँ।
लेकिन बीटेक में ऐसा नहीं है। इसमें जो गवर्नमेंट कॉलेज अच्छे कॉलेज है वहाँ पे माइनर एग्जाम बीच बीच में होते रहते हैं, समय बहुत कम मिलता है, पहले से पढ़ना पड़ेगा।
हम्म, तो उसके लिए शुरू से पढ़ना पड़ेगा पूरा।
और जैसे जब बीटेक करने गए थे तो हुआ क्या था, होता क्या है कि लीनियर वाले बच्चों का पहले से क्लास चलता रहता है, आप लोग बाद में जाते हैं, आप लोग बाद में क्लास स्टार्ट होता है, तो एग्जाम वगैरह पहला सेमेस्टर वाला साथ में होता है, अलग अलग होता है?
हाँ, सेमेस्टर तो एक साथ में होता है, एक माइनर एग्जाम जो यहाँ होता है वो अ- अलग होता है।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, माइनर एग्जाम पहला वाला जो थोड़ा सा होगा वो थोड़ा सा डिले हो जाएगा, आपको थोड़ा समय दिया जाएगा।
हाँ, अब थोड़ा क्लास भी हम लोग का अलग चला था कुछ दिन।
क्लास अलग चला था, जो पोर्शन छूटा मतलब जो पहले से पढ़ा दिए वो अलग से कवर करते रहे होंगे और बाकी साथ साथ भी पढ़ते रहे होंगे।
हम्म। हम्म। जी।
हाँ, तो ये मतलब मैक्सिमम कॉलेज में ये फैसिलिटी है, गवर्नमेंट कॉलेज में फैसिलिटी, प्राइवेट में ये फैसिलिटी नहीं मिल पाएगी। प्राइवेट में आप लेट एडमिशन लेंगे तो आपके लिए आपका साथ में ही चलेगा, तो आपका छूट जाता है।
तो तो साथ में चलता है पूरा।
ये ये दूसरा नुकसान हो जाता है, क्योंकि लेटरल एंट्री से एडमिशन जो थोड़ा लेट होता है काउंसलिंग वगैरह से जाने से। तो ये चीज़ अगर आप काउंसलिंग से अगर गवर्नमेंट कॉलेज से एडमिशन ले रहे हैं तो वहाँ पे आपकी जो छूटे हुए चीज़ें हैं आपको पढ़ा दी जाती हैं, तो ये आपका बेनिफिट रहेगा। बाकी अगर आप ब्रांच चेंज करके सीएस में जा रहे हैं तो पहले से आपको क्या करना है, पहले से आपको बेसिक्स जो है कंप्यूटर का क्लियर कर लेना है कि आपको दिक्कत का सामना वहाँ न करना पड़े।
पढ़ना पड़ेगा, हाँ। ना करना पड़ेगा।
बाकी जो है <clears throat> अगर मैं बात करूं जैसे पढ़ाई के अलावा सीएस में मतलब आप वहाँ से बीटेक कर रहे हैं, पढ़ाई के अलावा ट्रिपल में और कोई क्या क्या अपॉर्चुनिटी रहती है, मतलब किस प्रकार से आप लोग पढ़ाई के अलावा और चीज़ों में ही इंगेज करते हैं कि ओनली पढ़ाई में ही इन्वॉल्व रहते हैं?
फ़िलहाल तो अभी मतलब कि जो होता है पढ़ाई के अतिरिक्त उतना कुछ नहीं होता है, मतलब हम लोग पार्ट नहीं लेते हैं उसमें।
अच्छा, आप लोग पार्ट नहीं लेते मतलब और भी मतलब एक्स्ट्रा एक्टिविटीज चलती रहती हैं।
हम्म, तो जैसे अब कोडिंग से रिलेटेड है तो ले लेते हैं अगर आता हो तो।
अच्छा अच्छा, कोडिंग से रिलेटेड है। जैसे अगर मैं प्लेसमेंट की बात करूँ सीएस में तो कोडिंग बहुत ज़्यादा मायने रखता है, कोडिंग बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है, मतलब कि बिना उसके तो नहीं होगा।
और कोडिंग कोई ज़रूरी नहीं आपके सिलेबस में कोडिंग हो, सिलेबस में होगा ही थोड़ा बहुत,
सिलेबस में से तो उतना नहीं है लेकिन फिर एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा।
हाँ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। प्लेसमेंट अगर आपको चाहिए सीएस में तो आपको कोडिंग पे विशेष ध्यान देना रहेगा, आपको एक्स्ट्रा पढ़ना रहेगा। तो इसके लिए सीएस वाले बच्चे जो हैं तो पहले से ही अगर आप सीख करके आएंगे तो आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा।
हम्म।
बाकी अगर आप कुछ राय देना चाहते हो जो अभी नए स्टूडेंट जो अभी तैयारी कर रहे हैं या जो आगे बीटेक करना चाहते हैं, उनको क्या गाइडेंस देना चाहेंगे?
गाइडेंस यही कि मतलब अच्छे से पढ़ें सब फिलहाल।
जी
हाँ, और क्या ही कोई कहे।
चलिए, धन्यवाद अपना कीमती समय देने के लिए।
Thank you sir.